गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Usmangani sir, Mews High School YouTube में आपका स्वागत करता हूँ। हमने पद्य 19 तोता और इन्द्र, इस पद्य रचना की हमने दो पार्ट में बात की है। पहले पार्ट में हमने कविता का सरल अर्थ और पद्य का पठन भी किया और दूसरे पार्ट में हमने कविता का भावार्थ, यानी कि गुजराती में उसका भावार्थ और साथ में जो बाकी रह गई थी, जो कविता थी, उनको भी हमने समझा है। आज इस वीडियो में, यानी कि तीसरे भाग में बात करेंगे मुख्यत्वे प्रश्नोत्तर की। तो प्रश्न एक, तोते ने उस पेड़ से अपने अत्यधिक लगाव के क्या-क्या कारण बतलाए हैं? प्रश्न में एक बार फिर से दोहराता हूँ। तोते ने उस पेड़ से अपने अत्यधिक लगाव से लगाव के क्या-क्या कारण बतलाए हैं? तो जवाब, तोते का उस पेड़ से बहुत लगाव था। पहले वह पेड़ बहुत हरा भरा और सुंदर था। तोता का जन्म उसी पेड़ पर हुआ था। उसकी डाली डाली उसे प्राणों से भी प्यारी थी। उसने उस पेड़ की आनंददायक छाया में होश संभाला था। उसने बोलने, फुदकने और उड़ने की शिक्षा इसी पेड़ पर मिली थी। बचपन से लेकर अब तक उसने तोते को शीतल छाया दी थी। तोते ने पेड़ को अपने सुख दुख का सच्चा साथी पाया था। उसे इसी पेड़ पर सुख, संतोष और शांति प्राप्त होती है। तोते ने उस पेड़ से अपने अत्यधिक लगाव के उपर्युक्त कारण बतलाए हैं। नंबर दो, तोता और इन्द्र का संवाद अपने शब्दों में लिखिए। तो इन्द्र कहता है, अरे भाई तोते, इस वन में एक से एक हरे भरे पेड़ भरे पड़े हैं। आश्चर्य है तुम इस सूखे पेड़ के इस खोखले में अपरिचित जैसे और अना अनाड़ियों की भांति पड़े हुए हो। यह मूर्खता तो नहीं है तो और क्या है? तोता कहता है, महाराज, यह पेड़ आज सूख गया है, पर पहले यह बहुत हरा भरा और सुंदर था। पूरे वन में यह अपने ढंग का अकेला और और सबसे अच्छा पेड़ था। यह इस वन की शोभा था। विभिन्न प्रकार की चिड़ियों, कोयल, चिड़िया, कोयल, तोते, मैना आदि सबको यह पेड़ बहुत प्यारा था। मेरा जन्म इसी हरे भरे पेड़ पर हुआ था, इसलिए मुझे इसकी डाली डाली बहुत प्यारी है। इसकी छाया में मैंने अपना जीवन आरंभ किया था। इसी पर मैंने बोलना, चहकना और उड़ना सीखा था। इसने मुझे बचपन से लेकर अब तक शीतल छाया दी है। यह मेरे सुख दुख का सच्चा साथी रहा है। लेकिन आज यह पेड़ सूख रहा है। इसका यह कारण है कि एक बार वन में एक शिकारी आया था। उसने अपने विष से बुझा बाण इस पेड़ पर चला दिया। तब से यह पेड़ विष के प्रभाव से दिन प्रतिदिन सूखता जा रहा है। यह पेड़ मेरा बचपन का साथी है। इसी पेड़ पर रहकर मुझे सुख, संतोष और शांति मिलती है। इसे छोड़कर मैं कहाँ जा सकता हूँ? लगता है इसके साथ साथ मेरा भी अंतिम क्षण होगा। तब इन्द्र ने कहा, ओह, तो यह बात है। तोते, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, अब तेरा जीवन सफल हो जाएगा। तुम मुझसे जो भी चाहो मांग लो, मैं इसी क्षण उसे पूरा कर दूंगा। तोता कहता है, हे देवपति, यह पेड़ सारे वन की शोभा है, आप इस पेड़ को हरा भरा कर दीजिए। और इन्द्र कहता है, एवं मस्तु। प्रश्न तीसरा, सूखे पेड़ पर तोते को देख इन्द्र को क्यों आश्चर्य हुआ? जवाब, वह जंगल बहुत विशाल और सुंदर था। उसमें अनेक हरे भरे और छायादार वृक्ष थे। हर एक पक्षी को हरे भरे वृक्ष पर बसना ही अच्छा लगता था। फिर भी तोता उन हरे भरे पेड़ों पर न रहकर एक सूखे पेड़ के खोखले में रहा रहता था। यह देखकर इन्द्र को आश्चर्य हुआ। उसके बाद का प्रश्न, प्रश्न चार, तोते ने उस सूखे वृक्ष पर रहने का कारण क्या बतलाया? क्या आप उसे ठीक समझते हैं? जवाब, तोते ने कहा कि इस पेड़ पर जब मेरा जन्म हुआ था तब यह पेड़ हरा भरा और सारे वन में सबसे सुंदर था। बचपन से लेकर अब तक इसने मुझे छाया दी है और हरदम मेरे सुख दुख का साथी रहा है। मैं अपने बचपन के साथी को उसके बुरे दिनों में छोड़कर कहीं नहीं जा सकता। मेरी राय से तोते का कहना शत प्रतिशत सही है। साथी की पहचान बुरे दिन आने पर ही होती है। तोते ने सच्चे साथी का फर्ज निभाया है। प्रश्न पाँच, तोते के उत्तर का इंद्रदेव पर क्या प्रभाव पड़ा और उसका फल क्या हुआ? तोते ने इन्द्र से कहा कि इस सूखे पेड़ से इसका बचपन का रिश्ता है, रहा है और इसका अंत भी उसी के साथ होगा। यह सुनकर इंद्रदेव द्रवित हो गए। उन्होंने उस पेड़ को नवजीवन प्रदान किया और वह पहले की तरह हरा भरा हो गया। उसके बाद निम्नलिखित प्रश्नों के साथ दिए गए विकल्पों से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। नंबर एक, देवता और देवपति कहाँ से गुजर रहे थे? ए वन, बी मंदिर, सी शहर या डी देवलोक। तो जवाब है वन। नंबर दो, इन्द्र के अनुसार कहाँ रहने का तोते की मूर्खता थी? ए जंगल में, बी डाली पर, सी नदी के किनारे या डी सूखे तरु पर। तो उसका जवाब है सूखे तरु पर। नंबर तीन, सूखे पेड़ पर तोते को देखकर किसे आश्चर्य हुआ? प्रश्न एक बार फिर से, सूखे पेड़ पर तोते को देखकर किसे आश्चर्य हुआ? ए देवों को, इन्द्र को, मनु को या डी बच्चों को। तो जवाब है इन्द्र को। नंबर चार, हे देवपति, यह पेड़ सारे वन की शोभा है, आप इस पेड़ को हरा भरा कर दीजिए। यह वाक्य किसने कहा है? ए मनुष्यों ने, बी दानवों ने, सी देवों ने या डी तोते ने। तो जवाब है तोते ने। नंबर पाँच, <clears throat> विषभुजा बाण किसने मारा? ए शिकारी ने, बी इन्द्र ने, सी देवों ने या डी दानवों ने। तो जवाब है ए शिकारी ने। नंबर छः, पेड़ की छाया कैसी थी? ए मोदमयी, निराली, घनी या खुशबूदार। तो जवाब है ए यानी कि मोदमयी। उसके बाद का टॉपिक है पर्यायवाची शब्द दीजिए। नंबर एक, महिमा, तो जवाब है प्रताप। नंबर दो, अति, जवाब है काफ़ी। नंबर तीन, निकट, जवाब है समीप। नंबर चार, तरु, तो जवाब है पेड़। नंबर पाँच, मनहर, जवाब है मनोहर। नंबर छः, डाली, तो जवाब है शाखा। नंबर सात, आफत, तो जवाब है कठिनाई। नंबर आठ, कहानी, तो पर्यायवाची शब्द है कथा।
नंबर नौ, देवपति तो जवाब है इन्द्र। नंबर दस, हर्षित तो जवाब है प्रसन्न। ग्यारह, तन, जवाब है शरीर। नंबर बारह, शोभा, जवाब है सुंदरता। नंबर तेरह, हरदम तो जवाब है हमेशा। नंबर चौदह, विष तो जवाब है जहर। नंबर पंद्रह, तुरंत, जवाब है फौरन। नंबर सोलह, बाण तो जवाब है शर। नंबर सत्रह, तोता तो जवाब है शुकः। तो बच्चों, यहाँ पर आज हमने इस प्रश्न, जो चार पांच वाक्य में जो प्रश्न है उनकी बात की। विकल्प, सही विकल्प चुनकर उनके उत्तर दीजिए, यह उनकी भी बात की। और साथ में पर्यायवाची शब्द, कुछ शब्द थे उनको भी हमने समझा है। तो यहाँ पर आज का टॉपिक हम पूर्ण करते हैं। जो भी होमवर्क मिलता हो आपको, उन सभी विषयों का आप घर पर सुरक्षित रहकर होमवर्क करते रहिए और अपना अभ्यास खूब आगे बढ़ाते रहिए, खूब मेहनत करते रहिए। तो यहाँ पर आज का टॉपिक पूर्ण करते हैं। नमस्कार।